Hey guys, तो फाइनली Adobe Premiere Pro का कोर्स जो है आ चुका है, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में। ये कोर्स स्पेशली उन लोगों के लिए डिज़ाइन किया गया है जो कि यूट्यूब पे या फिर किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे वीडियोस बनाते हैं और एक प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग सीखना चाहते हैं। पिछले तीन सालों से मैं premiere pro को यूज़ कर रहा हूँ और कैसे कैसे क्या क्या चीज़ों का प्रॉब्लम मुझे फेस करना पड़ा था वो आपको फेस ना करनी पड़े, इसके लिए ये कोर्स स्पेशली डिज़ाइन किया गया है। बिल्कुल बिगिनर लेवल से लेके एडवांस लेवल तक की एडिटिंग की सारी चीज़ें इसमें स्टेप बाय स्टेप आपको सिखाई जाएगी। तो चलते हैं अब सीधा पहले एपिसोड की तरफ। तो सबसे पहले जब आप Adobe Premiere Pro को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके की एक विंडो दिखाई देगी, जहां पे आपके ऑलरेडी बने हुए टैब्स होंगे, प्रोजेक्ट्स होंगे, जिनको आप ओपन करके एडिट कर सकते हैं। या फिर आपको अगर न्यू प्रोजेक्ट बनाना है तो आपको सिंपली न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे क्लिक करते ही आप अपने प्रोजेक्ट का कोई भी नाम दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए मैं इसका नाम दे देता हूँ Adobe Premiere Pro course. आपको बस ध्यान रखना है यहाँ पे एक चीज़ का, अगर आप लैपटॉप या कंप्यूटर पे एडिट कर रहे हैं और आपके कंप्यूटर में ग्राफिक कार्ड है तो आपको ध्यान रखना है कि आपका ग्राफिक कार्ड जो है वो इनेबल हो। अगर आपके कंप्यूटर में ग्राफिक कार्ड नहीं है, जैसे कि सी यू डी ए कूडा जो होता है, जी पी यू एक्सेलरेशन, अगर आपके कंप्यूटर में ग्राफिक कार्ड नहीं है तो ये ऑप्शन आपको नहीं दिखाई देगा। इसके जगह आपको Mercury playback engine software only का ऑप्शन दिखाई देगा। अब ग्राफिक कार्ड होने का ये फ़ायदा है कि आपके जो कंप्यूटर की परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। परफॉर्मेंस आपके अगर आप सिर्फ सॉफ्टवेयर से करते हैं तो आपके कंप्यूटर में स्पेशली premiere pro में इतनी परफॉर्मेंस नहीं मिल पाएगी। तो अगर आपके कंप्यूटर में ग्राफिक कार्ड है तो आप ध्यान रखिएगा कि जी पी यू एक्सेलरेशन आपकी ऑन रहे। इसके अलावा आपको और कोई भी चीज़ छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपली ओके कर सकते हैं। अब आपका premiere pro जो है ओपन हो चुका है। अगर आप ये देख रहे हैं पहली बार तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग और थोड़ा सा डरावना ये लग सकता है, बट घबराने वाली बात नहीं है। यहाँ पे सिंपली मोटे-मोटे पांच ऐसे टैब्स हैं जिनके बारे में इस एपिसोड में हम बात करेंगे। सबसे पहला टैब है हमारा इफेक्ट कंट्रोल का, जहाँ पे हमारी वीडियो में जो भी इफेक्ट हम करेंगे, चाहे उनका साइज़ छोटा बड़ा, चाहे वीडियो को रोटेट करेंगे, चाहे वीडियो की ओपेसिटी कम ज़्यादा करेंगे, वो सारी चीज़ें यहाँ पे हमें दिखाई देगी। दूसरा है हमारा विंडो टैब, प्रोग्राम सीक्वेंस भी इसको कहते हैं। यहाँ पे हमारी वीडियो दिखाई देगी, जो भी हम एडिट करेंगे, जो इफेक्ट हम वीडियो पे लगाएंगे वो यहाँ पे हमें वीडियो में दिखाई देगा। तीसरा है हमारी टाइमलाइन। बेसिकली जितनी भी हमारी एडिट होगी वो सारी इस टैब में चलेगी। हमारी जितना भी एडिटिंग में हम कट, कॉपी, पेस्ट या कोई भी इफेक्ट लगाएंगे वो सारा इस टैब में लगेगा। और चौथा है हमारा प्रोजेक्ट का टैब। बेसिकली जितनी भी फाइल्स हम इंपोर्ट करेंगे वो सारी जाएगी इस टैब में। और पांचवा और फाइनल टैब है हमारा इफेक्ट टैब, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इफेक्ट में आपको वीडियो इफेक्ट, ऑडियो इफेक्ट, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दिख जाएंगी। ग्राफिक टैब भी है, साथ में कलर ग्रेडिंग भी है, और सारे इफेक्ट्स आपको यहाँ पे दिख जाएंगे जो आपको इंपोर्ट करने होंगे।
आप यहाँ पे अब ये पांच टैब हैं जिनके बारे में आज इस वीडियो में हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हमें इसमें एक वीडियो इंपोर्ट करनी है, तो कोई भी वीडियो को आप इंपोर्ट करने के दो तरीके हैं। या तो आप फाइल में जाके इंपोर्ट कर सकते हैं, या फिर आप कंट्रोल आई दबा के विंडो ओपन हो जाएगी आपकी, कंट्रोल आई, या फिर आप तीसरा तरीका कर सकते हैं, सिंपली जहां पे भी आपकी वीडियोस पड़ी हैं आप उनको ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। अब एग्जाम्पल के लिए मैं इस वीडियो को ड्रैग कर लेता हूं। अब जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी वीडियो जो है वो इंपोर्ट हो चुकी है। अगर आपके पास जीपीयू एक्सेलरेशन ऑन है तो आप इस तरीके से प्ले करके देख पाएंगे कि आपकी वीडियो क्या है। अब इसको हम सिंपली टाइमलाइन पे इंपोर्ट कर लेते हैं। अब ये हमारी वीडियो जैसे टाइमलाइन पे आ चुकी है, करीब सैंतीस सेकंड के आसपास की वीडियो है। आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा टाइम, यहाँ पे आपका पूरा स्केल मिल जाएगा कि कितनी लंबी टाइमलाइन आपकी जा सकती है, और ये बहुत बड़ी हो सकती है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये आपकी ऊपर वाली वीडियो की फाइल है, वी वन यहाँ पे लिखा हुआ है। ऑडियो की फाइल है आपकी ए वन, ये इसी वीडियो की ऑडियो है। वहीं पे आप अगर ये देखें विंडो टैब में तो यहाँ पे आपकी वीडियो जो है वो प्ले हो रही है। अगर इसके ऊपर आप कोई भी इफेक्ट वगैरह लगाएंगे वो सारा यहाँ पे आपको दिखाई देगा। साथ ही साथ में अगर हम इफेक्ट कंट्रोल की बात करें तो यहाँ पे आपको वीडियो की सारी प्रॉपर्टीज दिखाई दे रही है। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आपको समझाऊं तो यहाँ पे जैसे कि आप रोटेशन का ऑप्शन देख रहे हैं, रोटेशन को हम अगर कुछ भी करते हैं, बढ़ाते हैं, तो यहाँ पे साथ में हमारी वीडियो भी है वो हमारी रोटेट हो गई है। इनके बारे में डिटेल में हम अगले चैप्टर में बात करेंगे। अभी मैं एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ सिर्फ कि ये जो है हमारी वीडियो की प्रॉपर्टीज़ है। यहाँ पे ऑडियो भी है, हमारी ओपेसिटी भी है। अब कम कर देंगे तो ख़त्म हो जाएगी, ज़्यादा करेंगे तो फुल हो जाएगी। यहाँ पे हमारी है टाइमलाइन। अभी इसको हम कट कॉपी जितना भी हम करना चाहे वो कर सकते हैं, वो अगले एपिसोड में मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ में प्रोजेक्ट फाइल में आप अगर यहाँ पे देखेंगे तो एक वीडियो जो है हमने इंपोर्ट करी थी और दूसरी ये जो है ये बेसिकली टोटल फाइल्स होती है। अगर हम यहाँ पे दो वीडियोस इंपोर्ट करते हैं, एग्जाम्पल के लिए मैं एक और वीडियो को इंपोर्ट कर लेता हूँ सिंपली ड्रैग करके। यहाँ पे हमने दो वीडियोस इंपोर्ट कर ली और इस वीडियो को मैं टाइमलाइन पे अगर रखता हूँ तो यहाँ पे आप ड्यूरेशन देख सकते हैं कि वो दोनों की टोटल की टाइमलाइन की हमें ड्यूरेशन दिखा रहे हैं। पचपन सेकंड की हमारी टोटल ये वीडियो है। ये है हमारा स्क्रॉल बार जिसको हम जूम इन जूम आउट करके टाइमलाइन अपनी देख सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा सारी क्लिप्स हैं तो वो सारी आपको यहाँ दिखाई देगी। अगर आपको जूम इन करके देखना है तो आप सिंपली इस बार को आगे की तरफ खींच सकते हैं, आपकी टाइमलाइन में जूम इन हो जाएगा। आप काफ़ी ज़्यादा जूम करके देख सकते हैं, एक एक मिली सेकेंड के हिसाब से भी आप देख सकते हैं, एक एक फ्रेम के हिसाब से भी देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं पंद्रह सेकेंड चालीस मिली सेकेंड, पंद्रह सेकेंड पैंतालीस मिली सेकेंड्स, और इनके बीच में भी ये जो पांच फ्रेम्स हैं ये भी आपको दिखाई दे रहे हैं। तो आप बहुत ज़्यादा जूम कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा जूम आउट भी कर सकते हैं। ये है हमारी टाइमलाइन, ये है हमारी वीडियो, ये है हमारे इफेक्ट कंट्रोल्स।
और ये है हमारे सारे इफेक्ट्स जो हम वीडियोस पे लगा सकते हैं। अब एग्जांपल के लिए अगर मैं देखूं यहाँ पे, अगर हमारे पास जैसे वीडियो के इफेक्ट्स हैं, जैसे कि हमारे पास ब्लर है, कैमरा ब्लर है, इसके अलावा कलर करेक्शन भी है, इन सारे इफेक्ट्स के बारे में हम आगे चल के बात करेंगे। तो आज के इस चैप्टर में हमें सिर्फ वर्क स्पेस के बारे में बताना था कि कहाँ पे आपकी क्या चीज़ें होती हैं। अब साथ ही साथ में एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपके पास ये वीडियो और ये ऑडियोज़ की टाइमलाइन है, इनको आपको अगर बड़ा करना है या फिर अगर आपको अपने वर्क स्पेस को बड़ा करना है, मान लीजिए कि आपकी स्क्रीन में ये वीडियो छोटी सी दिखाई दे रही है, तो आप सिंपली इन दोनों लाइंस के बीच में अगर आप कर्सर को लेके जाएंगे तो आपका कर्सर कुछ इस तरीके से चेंज हो जाएगा। तो आप सिंपली अगर आपको वीडियो की टाइमलाइन बड़ी करनी है तो आप इसको नीचे की तरफ खींच सकते हैं, आपकी टाइमलाइन बड़ी हो जाएगी। वहीं पे अगर आपको टाइमलाइन अपनी एडिटिंग की बड़ी करनी है तो आप सिंपली इसको खींचेंगे ऊपर की तरफ तो आपकी टाइमलाइन एडिटिंग की बड़ी हो जाएगी। वहीं पे आप अपने प्रोजेक्ट की टाइमलाइन को भी बड़ा कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं और साथ ही साथ में हमारे इफेक्ट की टाइमलाइन को भी हम छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप किसी भी चीज़ को ड्रैग एंड ड्रॉप करके आसानी से बहुत छोटा या बहुत बड़ा कर सकते हैं। ये हमारे सारे इफेक्ट्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। सो, आज के पहले चैप्टर में हमें सिर्फ वर्क स्पेस के बारे में बताना था कि कहाँ पे हमारी कौन सी चीज़ इंपोर्ट होती है। अब इसके अलावा नेक्स्ट चैप्टर में हम बात करेंगे टूल्स के बारे में कि कौन से टूल से हम कट कॉपी पेस्ट कर सकते हैं और कौन से इफेक्ट्स, कौन सी फाइल्स हम इसमें लगा सकते हैं। सो आई होप गाइस आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपके कोई भी सवाल है इस वीडियो से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इस कोर्स के रिलेटेड आपके कोई भी क्वेश्चन हो उनके जवाब आपको बहुत आसानी से कमेंट बॉक्स में ही मिल जाएंगे। इसी के साथ हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।